दोस्तों, इस समय Contractual Interview चल रहे हैं केंद्रीय विद्यालय संगठन में और यहाँ पर हम समराइज़ करके आपको उन सवालों को बताने जा रहे हैं जो KVS PRT में इस समय पूछे जा रहे हैं या फिर पूछे गए हैं। अगर हम बात करें जैसे आज लखनऊ में आरडीएसओ में है, इसके पहले आपका कल अलीगंज में था, अलग-अलग आपकी पोस्ट अलग-अलग के लिए आपको जो है यहाँ पर इंटरव्यू देखने को मिल रहा है। ऐसे ही अगर हम बात करें तो आपका गोंडा में अभी थर्टी फर्स्ट को है, ठीक है, और आपका अभी फाफामऊ की बात करें प्रयागराज में, वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। ओल्ड कैंट में अभी आपका होने वाला है प्रयागराज में। तो अलग-अलग जगह पर जो इंटरव्यू हो रहे हैं वो जो अभी देने जा रहे हैं, और आप अगर डायरेक्ट रिक्रूटमेंट में हैं, ध्यान रखिएगा, अगर आपने फॉर्म भरा था, आपका रिटर्न हो चुका है और इंटरव्यू के लिए आप जा रहे हैं, तो इन सवालों को आप पहले से पढ़ करके जाइए। इन सभी के लिए, आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, चाहे वो कॉन्ट्रेक्चुअल हो या फिर आपकी डायरेक्ट रिक्रूटमेंट वाले हों। यहाँ पर सबसे पहला सवाल यही है, बहुत ही कॉमन सा क्वेश्चन कि अपने बारे में आप बताइए। तो ध्यान रखिएगा, कोशिश करिए, शुरुआत करिए तो अंग्रेजी के ही कुछ आपके 10 से 12 लाइनें मैंने आपको बताई हुई हैं, उन्हीं से आप जब भी करिएगा तो शुरुआत करिएगा, ठीक है। पहली चीज़ तो आपकी ये हो गई। दूसरे क्वेश्चन को लेकर के बात की जाए तो 0 और 1 में पहले आप किस संख्या का ज्ञान बच्चों को दोगे, ऑलरेडी मैंने ये करवाया हुआ है और यही सवाल आपका अभी KVMC में जो है ये बच्चों से पूछा गया। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है। ज़ीरो वन दो हज़ार अट्ठारह में एक सर थे जिनका हमारे ही केंद्रीय विद्यालय से सिलेक्शन हुआ था पीआरटी में, उनसे भी यही सवाल पूछा गया था कि 0 और 1 में आप पहले बच्चों को किस संख्या का ज्ञान देंगे, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। आगे है प्लेलिस्ट, आप देखोगे KVS DEMO INTERVIEW नाम की बहुत सारी चीज़ें मैंने बताई हुई हैं, तो एक बार ज़रूर चेक करिएगा। मल्टीप्लिकेशन का ज्ञान कैसे दोगे आप, मल्टीप्लिकेशन कैसे पढ़ाओगे, तो जब हम बात करते हैं आपके एक जो नंबर शीट वाली चीज़ होती है, ठीक है, या नंबर चा-, एक नंबर शीट का होता है और एक आपका चार्ट प्रकार का होता है, ठीक है, दोनों ही तरीके से, जिसे हम वर्कशीट बोलते हैं, दोनों ही तरीके से मैंने आपको बताया हुआ है कि मल्टीप्लिकेशन जो है का ज्ञान आप कैसे दोगे, KVS क्यों ज्वाइन करना चाहते हो। भाई सीधी सी बात है कि आप यहाँ पर पढ़ा रहे हो, जैसे ये, ये सवाल उनसे पूछा गया था जो प्राइवेट में स्कूल में स्कूलिंग कर रहे थे, पढ़ा रहे थे, है ना, टीचर थे, तो उन्होंने बोला भाई ऐसे में कि आप KVS में क्यों आना चाहते हैं, ठीक है। तो उनके हिसाब से देखिए ये रियल टाइम वाले क्वेश्चन है कि कैसे क्या कुछ आपसे पूछा जा सकता है, तो इसके लिए तो आपको अलग से तैयार होकर के जाना ही होगा, ठीक है। फिर यहाँ पर है एक्स्ट्रा काम मिलेगा तो आप कैसे करोगे, KVS में आपको एक्स्ट्रा काम अगर दिया जाता है तो आप करोगे, उसमें आप इच्छुक हो करने के, और अगर है तो आप उसमें डिनाई तो नहीं करोगे, आप उसके लिए तैयार रहोगे हमेशा, ये सवाल जो है वो पूछा गया था, ठीक है। तो आपको आपका जवाब यही होना चाहिए कि हाँ सर बिल्कुल, हम पूरी कोशिश करेंगे कि वो काम जो है हम कंप्लीट करें, है ना। कई जगह कई बच्चे बोले कि वो केवल हालचाल हमारा पूछे और फिर <laughs> कह दिए कि ठीक है अब आप जा सकते हैं, आपका काम हो गया। आप समझ रहे हैं कि नहीं, केवल हालचाल पूछ करके तो बच्चे बहुत परेशान थे, बोले इतना पढ़ के गए और सारी चीज़ें और हालचाल पूछ करके कह दिया कि आप जाइए यहाँ से। लेकिन डायरेक्ट रिक्रूटमेंट में ऐसा कभी नहीं होगा, ये बात याद रखिएगा, ठीक है। कम से कम 10 15 20 मिनट 15 मिनट तो आपको दिया ही दिया जाएगा कम से कम, क्योंकि आपका डेमो भी है और इंटरव्यू भी है। वर्ब कैसे पढ़ाओगे, ये इंग्लिश में भी पूछा गया था और हिंदी में भी पूछा गया था कि क्रिया का ज्ञान आप कैसे दो, कैसे दोगे, हैं? तो ये भी मैंने एक डेमो में बताया हुआ है। जैसे बच्चे स्कूल चल करके आते हैं, जो चल, चलना एक क्रिया है, जैसे वो आते हैं तो खाते हैं, भोजन खाते हैं, तो खाना एक क्रिया है ऐसे में, ठीक है। आप बात करते हो ग्राउंड में खेलने को लेकर के, तो खेलना एक क्रिया है। ऐसे ही रियल टाइम से जोड़ करके उन बच्चों को पढ़ाने का होता है, ठीक है।
तो यही सब तरीके हैं जिनसे आप उनको बता सकते हैं कि कितना ये ज़रूरी है, ओके। फिर यहाँ पर बात आती है ज़ीरो से नौ तक की संख्याओं का ज्ञान आप बच्चों को कैसे देंगे, ज़ीरो टू नाइन, ये सवाल भी आपका कई अलग अलग केबी में पूछा गया। N E P twenty twenty से कई सवाल पूछे गए अलग अलग, ध्यान रखिएगा। N E P twenty twenty पढ़ करके जाइएगा। एन सी एफ दो हज़ार पाँच के बारे में क्या जानते हो, सीधा सीधा सा कि भाई एन सी एफ दो हज़ार पाँच क्या है, इसके बारे में आपने सुना है, सुना है तो आप कितना कुछ जानते हो इसके बारे में, ठीक है। नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क दो हज़ार पाँच है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा बोल देते हो आप इसे। आर टी ई कब आया था, सीधा सा क्वेश्चन था, आर टी ई कब आया, दो हज़ार नौ की बात करते हैं, एक अप्रैल दो हज़ार दस से लागू हुआ है। राइट टू एजुकेशन है, ठीक है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम वाला है आर टी ई, इसे भी आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है। ऐसे में KVS का फुल फॉर्म सीधा सीधा कि कोई कोई केंद्रीय विद्यालय संघ बोल देता है, है ना, कोई कोई केंद्रीय विद्यालय संगठन, तो याद रखिएगा केंद्रीय विद्यालय संगठन करके हम इसे बोलते हैं, या आमतौर पर इसे हम क्या कह देते हैं, संगठन करके कहते हैं। तो संगठन ये कर रहा है, संगठन वो कर रहा है, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। KVS का फुल फॉर्म भी पूछा गया था। सीपीयू का full form central processing unit, arithmetic and logic unit, H T T P S में एस का फुल फॉर्म पूछा था, तो एस का मतलब सिक्योर होता है, बाकी एच टी टी पी का मतलब हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल होता है। ओ एस I layer के बारे में पूछा गया था, चूँकि कंप्यूटर का नॉलेज हमेशा शामिल होगा, आप चाहे टी जी टी के लिए जाओ, पी जी टी हो, चाहे आपका पी आर टी हो, O S I layer open system interconnection होता है, ये इसका फुल फॉर्म, इसमें सात लेयर आपको देखने को मिलती है, ठीक है। तो ओ एस I layer भी आप एक बार ज़रूर देखिएगा कि क्या कुछ है इसमें और सारी चीज़ें। फिर आपका डायरेक्ट रिक्रूटमेंट फॉर्म भरे हो, उसमें कितने मार्क्स आ रहे हैं, ये सवाल कई बच्चों से पूछा गया, चूँकि उन्हें पता है कि अभी आपका इंटरव्यू यहाँ पर कॉन्ट्रेक्चुअल चल, चल रहा है, तो आपने डायरेक्ट वाला पेपर भी ज़रूर दिया होगा, तो कितने मार्क्स आ रहे हैं, है ना। और उनसे संबंधित कई तरीके के सवाल कि भाई इतने मार्क्स आ रहे हैं तो अपने आप को आप सिक्योर समझते हो, कितनी कट ऑफ जा सकती है, आपको क्या लगता है आपका होगा कि नहीं होगा, कितनी तैयारी है आपकी, यहाँ पर आए हो कितनी तैयारी है, तो ये सारे सवाल यहाँ से घूम फिरा करके जो है वो पूछे जा रहे थे। पीआरटी ही क्यों इतनी डिग्री लेकर के, ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है और मुझे लगता है आप में से जितने लोग ये वीडियो अभी देख रहे हैं सभी के साथ में ये समस्या होगी, है ना। हो सकता है आपने एमए किया हो, आपने बीटेक किया हो, एमबीए वगैरह किया हो, है ना। ऐसे में इतनी डिग्री लेकर के पीआरटी ही में क्यों आप फॉर्म भरे हैं, क्यों आप पढ़ाना चाहते हैं बच्चों को, तो ये आपकी चीज़ों आपको कहीं ना कहीं बहुत ही सॉलिड बढ़िया सा जवाब जो है वो आपको खोज करके रखना होगा, ठीक है, कि हम ऐसे ऐसे ये चीज़ें थी और धीरे धीरे हम कहीं ना कहीं संपर्क में रहे बच्चों के, है ना, घर परिवार के बच्चों के साथ में, हमारे आसपास जो भी बच्चे रहे उनके कहीं ना कहीं संपर्क में रहे, धीरे धीरे हमारी रुचि इंटरेस्ट आया बच्चों के उसमें कि चलो ठीक है, इनको एक थोड़ा थोड़ा सा मुख्य धारा में अच्छी तरीके से हम भी पढ़ाने की कोशिश करते हैं। इन्हें एक नींव के तरीके से है, जब हम एक बिल्डिंग की बात करते हैं तो ये नींव है, नींव मजबूत होगी तो बिल्डिंग भी मजबूत होगी। इन सब चीज़ों को कहीं ना कहीं आप उसमें इंक्लूड कर सकते हैं। नेशनल इनकम क्या होती है, राष्ट्रीय आय क्या है, ये सवाल पूछा गया आपका कि राष्ट्रीय आय को आप कैसे परिभाषित करोगे, क्या होता है। तो इसे जब आप बताना शुरू करें ऐसे में तो आप छोटे स्तर पर बताना शुरू करें, बच्चों से लेकर के एक फैमिली परिवार की जैसे आय होती है वो वहाँ से ले करके फिर ऊपर तक आप इसे बताना शुरू करें, ठीक है। फिर यहाँ पर पूछा था यूपीआई का फुल फॉर्म क्या होता है, यूपीआई का फुल फॉर्म, तो ये आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि यूपीआई का फुल फॉर्म क्या है, ये सवाल भी जो है वो पूछा गया था। तो दोस्तों ये थे कुछ क्वेश्चन जब हम बात करते हैं आपके अलग अलग केंद्रीय विद्यालय में जो इस समय आपके पूछे जा रहे हैं, जो आपके लिए मेंस के लिए जो आप जा रहे हो तैयारी के लिए, तो वो सभी भी इसके लिए बिल्कुल से तैयार रहिए, ये सारे सवाल आपसे भी पूछे जा सकते हैं, ठीक है। पैनल में कुछ भी चेंज नहीं है, सब लोग वही रहते हैं, कोई अलग से नहीं आता आपका इंटरव्यू लेने, ये बात याद रखिएगा। बाकी Telegram Channel mahesh academy के नाम से है, उससे भी आप ज़रूर जुड़िए। एंड्रॉयड एप्लीकेशन MAHESH ACADEMY के नाम से ही है, जहां पर इस समय KVS DEMO & INTERVIEW नाम की आपका एक कोर्स चल रहा है, उसे भी आप ले सकते हैं, वहां से आप तैयारी कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सभी की लिंक्स मिल जाएंगी। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का, मिलते हैं एक और वीडियो में।